हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं रोटी Pizza. तो देखिए, एक नई तरीके का नाश्ता जो कि आपकी रखी हुई रोटियां भी वेस्ट नहीं होंगी, बच्चे सभी अच्छे और मन से खाएंगे। तो चलिए देखते हैं, चलिए देखते हैं रोटी Pizza. तो ये एक मीडियम साइज़ का प्याज हमने काट लिया है और ये हरी धनिया और ये एक गाजर हमने मीडियम की काटी है, ये हरी मटर। तो चलिए बनाते हैं रोटी Pizza. गाइस, Pizza के नाम से बच्चे बहुत अच्छे से खाते हैं तो वो आराम से खा लेंगे। ये देखिए गाइस, हमने ले रखा है डेढ़ स्पून अपना बेसन और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी कर कर ऐड करेंगे और इसका हम अच्छे से घोल बना लेंगे। इसमें लंग्स नहीं पड़ने चाहिए क्योंकि लंग्स पड़ जाएंगे तो वो मुंह में आते हुए ख़राब लगेंगे। और इसी तरह से हम बनाएंगे। तो देखिए कैसे बनाना है, बच क्योंकि बेसन हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है ना, तो इसमें फ्लेवरफुल मसाले डालेंगे। ये देखिए गाइस, हम हाफ टेबल स्पून धनिया डाल रहे हैं, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर या फिर कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी पाउडर। ये दो पिंच हमने हींग डाली हुई है, जो कि हींग, हींग हमारी बच्चों के डाइजेशन सिस्टम को अच्छा करती है। ये हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और देखिए वो हमने मिला करके रख लिया है। और ये हमने अपने तवा को चढ़ा लिया हुआ गैस पर और ते ऑयल लगा करके हमने अपनी रोटी प्लेस कर दी है इस पर। अब गाइस हम इस पर वही बनाया हुआ बैटर डालेंगे। देखिए ये हम इस तरह से बता रहे हैं जिससे कि बच्चों को पता भी ना चले और इसके अंदर सब्जी हम अपनी स्टफ कर देंगे, भर देंगे सब्जी को तो बच्चों को पता नहीं चलेगा। देखिए हमने बेसन का बैटर लगाया है, ऊपर से गाजर ऐड कर रहे हैं। इसको अच्छे से स्प्रिंकल करेंगे और इसके ऊपर से और भी चीज़ें लगाएंगे। ये देखिएगा सब तरफ से हम लगा दे रहे हैं गाजर। अब हम मटर इस पर लगाएंगे। देखिए जो बच्चे सब्जी खा लेते हैं वो तो अच्छे से खाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन जो बच्चे सब्जी नहीं खाते हैं उनको प्रॉब्लम हो जाती है सब्जी खाने में। ये देखिए हमने अब अपने प्याज को डाल दिया है।
प्याज को भी अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए गाइस, हमने हरी धनिया ऐड करी हुई है। ये हम नॉर्मल नॉर्मल बता रहे हैं Pizza बनाना। आप इसमें चीज़, प्रोसेस चीज़ या चीज़ स्लाइस भी डाल सकते हैं। हमने सिंपली ऐसा बन, बनाना बताया है जिससे कि सभी लोग बना सकें। ये देखिए ऊपर से हमने बैटर डाल दिया डाल दिया है, जिससे कि हमारी सारी सब्जियां हैं कवर हो जाएं इसके अंदर, क्योंकि बच्चों को जब सब्जियां दिखाई नहीं देंगी तो वो बच्चे अच्छे से खा लेंगे सब्जियों को। अच्छे से इसको देखिए कवर कर देंगे। तो इसी तरह से बनाएंगे और आप देखते रहिएगा, आगे और भी हम बनाना बताएंगे तरीक़ों से, जिससे कि बच्चे अच्छे से खा लें। अब ये हम ढक दे रहे हैं, इसको हम ढक करके एक से दो मिनट पकाएंगे। एक बात का ध्यान रखें कि इसमें फ्लेम है वो बहुत धीमी आप जलाएं, जिससे कि हमारी रोटी नीचे से क्रिस्पी हो, जले नहीं। ये देखिए गाइस, हम दूसरा तरीका बताने जा रहे हैं जिसमें कि हमने अपने सारे बैटर में सारी सब्जियां ऐड कर ली हैं, क्योंकि ये उन बच्चों के लिए है जो सब्जी वगैरह खा लेते हैं, तो आप इसको मिक्स कर कर भी बना सकते हैं। ये देखिए गाइस, अब हमारा एक तरफ से सिक गया है, तो इसको हम पलटते हुए सेक लेंगे और हल्का सा ऑयल डाल देंगे चारों तरफ। अब गाइस इधर सेकना है तब अच्छे से इसको पक जाने दें, तब पलट पलटें इसे, नहीं तो फिर ये तवे पर चिपक जाएगा। जब अच्छे से कुक हो जाएगा, अच्छे से सिक जाएगा तो यह आसानी से पलट जाएगा। ये देखिए गाइस, हमने आसानी से इसे सेका, अच्छे से पक गया है तो हमारा आसानी से पलट भी गया है। अगर पकेगा नहीं, ऐसे ही पलट देंगे तो ये टूट जाएगा। अब देखिए वो सिक गया है तो उसको हमने हटा कर रख दिया है। दूसरी रोटी हमने अपनी रख दी है तवे पे। तो अब देख सकते हैं कि हम वही जो बैटर बना के रखा था उसको हम इस पर प्लेस करेंगे, इस पर हम अच्छे से रख देंगे, अच्छे से फैलाएंगे जिससे कि रोटी हमारी अच्छे से कवर हो जाए। ये देख सकते हैं गाइस, अच्छे से हमने सब तरफ से रोटी कवर कर दी है। अब इसको उसी तरह से थोड़ा सा ऑयल डाल करके हम ढक कर पकाएंगे। ये देखिए गाइस, हमने ढक दिया है। अब इसको हम दो से तीन मिनट पका लेंगे, लेकिन फ्लेम फिर वही बिल्कुल लो फ्लेम पर आप पकाएं, वरना रोटी जल जाएगी नीचे से। ये देखिए गाइस, पलट दे रहे हैं। ये देखिए गाइस, कितनी अच्छे से क्रिस्पी हमारी पक चुकी है।
तो गाइस इससे ये होगा ना कि जो बच्चे सब्ज़ी या वेजिटेबल नहीं खाते हैं, उन बच्चों के अंदर वेजिटेबल भी जाएगा, क्योंकि वो खाएँगे, उनको पता नहीं होगा कि हम क्या खा रहे हैं, इसलिए वो Pizza के बहाने सब्ज़ियाँ भी खाएँगे। अब देखिएगा इसको अपने हिसाब से, बच्चों के हिसाब, बच्चों को अगर देना है तो बच्चों के हिसाब से टमाटो सॉस से स्माइली वगैरह बना करके या ऐसे ही चारों तरफ़ से डाल के आराम से बच्चों को दे दें खाने के लिए, बच्चे आराम से खा लेंगे। बड़ों को देना है तो जिस हिसाब से बड़े खाएँ, जैसे सेजवान चटनी वगैरह के साथ तो वो भी खा सकते हैं। देखिए गाइस, हमने चाकू से, नाइफ़ से कट कर दिया है। देख सकते हैं गाइस, बिल्कुल Pizza की तरह से ही ये अलग होगा। ये देखिए गाइस, ये Pizza की तरह से ही बिल्कुल अलग हुआ है, तो बच्चे बिल्कुल जान तक नहीं पाएँगे कि ये Pizza है या हमारी रोटी से बना हुआ है। तो आज की हमारी ये रेसिपी अगर पसंद आए तो please like, subscribe and share.